स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आज क्लास 12 के रसायन विज्ञान चैप्टर चार, चैप्टर का नाम है रासायनिक बलगतिकी में आज हम लोग पढ़ेंगे वेग स्थिरांक की विशेषताएँ क्या है। वेग स्थिरांक का दूसरा नाम होता है दर स्थिरांक। तो दर स्थिरांक कहिए या वेग स्थिरांक कहिए का विशेषता आज हम लोग पढ़ेंगे। और हम लोग पढ़ेंगे कि अभिक्रिया का वेग और वेग स्थिरांक में अंतर क्या है, आज के वीडियो में बताया जाएगा। तो पहले विशेषता समझेंगे। तो पहला विशेषता है, यहाँ पहला विशेषता वन लिख लीजिए कि दर स्थिरांक की इकाई जो होती है अभिक्रिया के कोटि पर निर्भर करती है। तो यहाँ पहला जो होगा दर स्थिरांक, दर स्थिरांक की इकाई, इकाई का मतलब मात्रक, दर स्थिरांक की इकाई अभिक्रिया की, अभिक्रिया की कोटि पर, अभिक्रिया की कोटि पर निर्भर करती है, पर निर्भर करती है। तो पहला विशेषता समझ में आ गया होगा कि दर जो स्थिरांक का जो पहला विशेषता क्या है कि जो दर स्थिरांक होते हैं और उसका जो इकाई निकाला जाता है तो अभिक्रिया के कोटि पर निर्भर करती है। अर्थात मतलब शून्य कोटि की अभिक्रिया पर वेग दर स्थिरांक का मान अलग होता है, प्रथम कोटि में अलग और तृतीय कोटि में अलग, द्वितीय कोटि में अलग अलग होता है। तो इसलिए क्या है, ये अभिक्रिया की कोटि पर जो है निर्भर करती है। अब यहाँ पे दूसरा अंतर को अब नोट करेंगे। तो दूसरा अंतर जो है, दूसरा जो अंतर नहीं, दूसरा जो है विशेषता समझेंगे कि दर स्थिरांक की दूसरा विशेषता क्या है। तो अब यहाँ लिखेंगे दर स्थिरांक ताप पर निर्भर करता है। दर जो स्थिरांक होता है वह किस पे निर्भर करता है, तो दर स्थिरांक ताप पर क्या करता है, निर्भर करता है। तो दूसरा विशेषता तो और आसान है, दर स्थिरांक ताप पर निर्भर करता है। तो आप लोग सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट करते चलिए। अब तीसरा विशेषता क्या है, तो तीसरा विशेषता है किसी अभिक्रिया की, किसी अभिक्रिया की दर, किसी अभिक्रिया, किसी अभिक्रिया की दर अभिक्रिया की दर स्थिरांक का मान, स्थिरांक, दर स्थिरांक का मान का मान मान अभिकारक के सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है। तो यहाँ लिखेंगे अभिकारक अभिकारक के सांद्रण, अभिकारक के सांद्रण पर सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है, निर्भर नहीं करता है। तो तीसरा विशेषता को एक बार और ध्यान दीजिएगा, निर्भर नहीं करता है। तो तीसरा विशेषता क्या है? तो किसी अभिक्रिया की दर जो स्थिरांक का जो मान है अभिकारक के सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है। तो जो अभिकारक का जो सांद्रण होता है और जो अभिक्रिया का जो दर स्थिरांक होता है उस पर निर्भर नहीं होता है। अब हम लोग समझेंगे चौथा जो है इसकी विशेषता क्या है। तो यदि दर स्थिरांक का मान ज़्यादा है तो अभिक्रिया तीव्र होती है। तो चौथा क्या लिखेंगे, यदि दर स्थिरांक, यदि दर स्थिरांक, यदि दर स्थिरांक, यदि दर स्थिरांक का मान, स्थिरांक का मान ज़्यादा है, ज़्यादा है तो अभिक्रिया तीव्र होती है। तो अभिक्रिया, अभिक्रिया क्या होंगी, तीव्र होंगी, तीव्र होंगी। तो कितना आसान ये भी है कि यदि दर स्थिरांक का मान ज़्यादा है तो अभिक्रिया तीव्र होगी, यदि दर स्थिरांक का मान कम है तो अभिक्रिया मंद होगी। तो यह चार विशेषता जो है दर स्थिरांक का था, इसे अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट कर लीजिए। अब हम लोग पढ़ेंगे कि वेग स्थिरांक और अभिक्रिया का वेग में अंतर क्या है। अब यहाँ नीचे जो है नोट करेंगे कि अभिक्रिया का वेग, अभिक्रिया का वेग तथा वेग स्थिरांक में अंतर। यह जो अंतर जो है कई साल के पेपर में आ चुका है, तो इसलिए इस अंतर को आप लोग कॉपी में लिख करके दो बार पढ़ लीजिए, आपको क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा। तो अभिक्रिया का वेग और वेग स्थिरांक का जो है, वेग स्थिरांक में अंतर, दोनों में क्या अंतर है इसमें हम लोग आज समझेंगे। तो अब यहाँ पे जो है दो कॉलम बनाएंगे। अभिक्रिया का वेग पहला कॉलम रहेगा और दूसरा कॉलम जो बन जाएगा अभिक्रिया का जो है स्थिरांक। तो अभिक्रिया का वेग पहला कॉलम में लिख लेंगे और दूसरा कॉलम में लिखेंगे वेग स्थिरांक, वेग स्थिरांक। और लिखने के बाद से ऐसे अब अब कॉलम बनाने के बाद से अब यहाँ पहला जो अंतर इसमें लिखेंगे कि अभिक्रिया का वेग में पहला, और उसके बाद से लिखेंगे वेग स्थिरांक में पहला अंतर। तो पहला अंतर क्या है और यहाँ जो है पहला पहले बना लेंगे, उसके बाद से पहला इसका अंतर है कि इसका परिभाषा को लिखेंगे। अभिक्रिया का वेग किसे कहते हैं यहाँ लिख देंगे, और वेग स्थिरांक किसे कहते हैं यहाँ पे लिख देंगे। एक अंतर जो है आपको तैयार हो जाएगा। तो अभिक्रिया का वेग का परिभाषा बताया जा चुका है, आप लोग को परिभाषा को याद भी होगा कि परिभाषा क्या है। तो एकांक समय में, एकांक समय में, एकांक समय में अभिक्रिया के सांद्रण, एकांक समय में अभिक्रिया, अभिक्रिया के सांद्रण, अभिक्रिया के सांद्रण, सांद्रण के सांद्रण में परिवर्तन, में परिवर्तन, में परिवर्तन को अभिक्रिया का वेग कहते हैं। इसके पहले पिछले वीडियो में इसकी परिभाषा को बताया जा चुका है, तो कई विद्यार्थी को ये परिभाषा याद हो गया होगा। अगर नहीं याद है तो परिभाषा को आप लोग याद कर लीजिए। अभिक्रिया का वेग कहते हैं किसे कहते हैं, तो एक बार परिभाषा को रिवीजन किया जाएगा कि एकांक समय में अभिक्रिया के सांद्रण में परिवर्तन को अभिक्रिया का वेग कहते हैं। ये पहला विशेषता है। अब इसका, इसका जो पहला विशेषता क्या है, तो वेग स्थिरांक किसे कहते हैं, तो अब यहाँ लिखेंगे इकाई, इकाई सांद्रता, इकाई सांद्रता पर, इकाई सांद्रता पर अभिक्रिया का वेग, अभिक्रिया का वेग, वेग स्थिरांक कहलाता है। क्या कहलाता है? वेग स्थिरांक कहलाता है।
स्थिरांक कहते हैं। तो इसका परिभाषा क्या है? तो इकाई सांद्रता पर, इसमें क्या था, एकांक समय में अभिक्रिया के सांद्र में परिवर्तन, और यहाँ क्या है, इकाई सांद्रता पे अभिक्रिया के वेग को क्या कहते हैं, वेग स्थिरांक कहते हैं। तो पहला अंतर आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब दूसरा अंतर को समझेंगे। तो यह ताप पर निर्भर करता है। यह जो है अभिक्रिया का जो वेग है यह किस पे निर्भर करता है, तो यहाँ लिखेंगे यह ताप पर निर्भर करता है, यह ताप पर निर्भर करता है, ताप पर निर्भर करता है, करता है। तो और यह जो वेग स्थिरांक, अभी अभी जो वेग स्थिरांक की जो विशेषता बताया गया है, इसमें हम लोग क्या पढ़े हैं कि जो वेग स्थिरांक भी होता है वो भी क्या है, ताप पर निर्भर रहता है। तो यहाँ लिख देंगे, यहाँ दूसरा जो विशेषता यहाँ लिख देंगे यहाँ पर कि यह भी ताप पर निर्भर करता है। क्या हो जाएगा, यह भी ताप पर निर्भर करता है। तो दोनों जो है ताप पर क्या होते हैं, निर्भर रहते हैं, निर्भर करता है। तो दोनों तो आसान, ये भी आपका अंतर हो गया, यह ताप पर निर्भर करता है और यह भी जो है ताप पर निर्भर करता है। अब तीसरा इसका जो विशेषता क्या है, तो तीसरा विशेषता को ध्यान देंगे। इसका जो मात्रक होता है, माने अभिक्रिया का वेग का मात्रक होता है, तो यहाँ लिखेंगे इसका मात्रक, इसका मात्रक, मात्रक आप लोग को याद भी होगा, मोल और क्या होता है, लीटर का इनवर्स, लीटर इनवर्स है, यहाँ पर माइनस एक घात है, ध्यान दीजिएगा कितना है, माइनस एक घात है, यह माइनस एक है, तो mole litre inverse second inverse होता है। क्या होता है, सेकंड इनवर्स होता है। इसका मात्रक क्या होगा, तो मोल लीटर का इनवर्स सेकंड इनवर्स होता है। तो और इसका जो मात्रक होगा यह अभिक्रिया के कोटि पर निर्भर करता है। तो यहाँ लिखेंगे तीस, इसका तीसरा जो हो जाएगा कि इसका मात्रक, इसका मात्रक, मात्रक अभिक्रिया पर निर्भर करता है। किस पर? अभिक्रिया पर निर्भर करता है। इसका अर्थ क्या है, जैसे शून्य कोट की अभिक्रिया पर जो है वेग स्थिरांक का मात्रक अलग होगा, प्रथम कोट पे अलग, द्वितीय कोट पे अलग, तृतीय कोट पे अलग, यह अलग अलग जो है इसका मात्रक होता है। इसलिए इसका जो मात्रक होता है किस पे निर्भर है, अभिक्रिया पर निर्भर होता है। किस पर? अभिक्रिया पर निर्भर करता है।
तो यह जो है तीन विशेषता अन्तर जो है आप लोग को अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अब हम लोग सीखेंगे चौथा अंतर क्या है। तो चौथा अंतर को ध्यान देंगे कि अभिक्रिया का वेग शुरू होने के बाद वो क्या होता है, धीरे धीरे घटता है, और जो वेग स्थिरांक होता है वह नियत निश्चित रहता है, इसमें बढ़ता और घटता नहीं है। तो अब यहाँ लिखेंगे चौथा जो है अभिक्रिया का चौथा अंतर है, अभिक्रिया का वेग शुरू होने के बाद, शुरू शुरू होने के बाद, शुरू होने के बाद धीरे धीरे घटता है। बाद क्या होता है, धीरे धीरे घटता है, धीरे धीरे क्या होता है, घटता है। जैसे आप लोग जब दौड़ते हैं तो शुरुआत में तो बहुत तेज़ दौड़ते हैं, लेकिन कुछ समय के बाद क्या होता है, आपका स्पीड जो होता है क्या होता है, धीरे धीरे हो जाने लगता है। तो यहाँ पर भी अभिक्रिया का वेग में भी वही घटना होती है। जैसे आप लोग दौड़ते हैं तो शुरुआत में बहुत तेज़ दौड़ेंगे और बाद में क्या होते हैं, धीरे धीरे दौड़ना लगते हैं। तो यहाँ पर अभिक्रिया का वेग जो शुरू होने के बाद जो होता है वह क्या होता है, धीरे धीरे क्या होता है, घटता है। और यहाँ इसमें लिखेंगे चौथा जो लिख देंगे कि यह निश्चित रहता है, मतलब यह घटता नहीं है, यह जो है निश्चित रहता है। क्या होता है, निश्चित रहता है। तो यह चार जो अंतर आप लोग को बताया गया, यह अंतर आपको कैसा लगा आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिए। और ये प्रतिदिन शाम को सात बजे जो है लाइव क्लास चलता है, तो आप लोग सात बजे शाम को ये नोट्स को तैयार करते चलिए प्रतिदिन। और आज जो पढ़ाया गया आपको ये कैसा लगा आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा। यदि मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन जो घंटी का ऑप्शन होता है उसको भी ओके कर लीजिए, जिससे कोई भी वीडियो को अपलोड किया जाएगा तो उसका मैसेज जो है आपके पास तुरंत पहुंच जाएगा। तो आज का पढ़ाई इतना ही रहेगा। अब कल की पढ़ाई आप लोग सात बजे देखना, वीडियो देखना न भूलिए। तो सात बजे जो है chemistry है और छः बजे जो है फिजिक्स है। तो कल मिलते हैं शाम को सात बजे, तब तक के लिए नमस्कार।